अगर लंबे पॉड्कास अच्छे नहीं लगते है ना तो छोटे-छोटे क्लिप्स आपके लिए हम लेकर आए हैं यह है टी आरेस क्लिप्स हिंदी सब्सक्राइब स्पेसिफिकली समुंदर की बात की जाए तो आपको कभी खौफ महसूस हुआ है कोई भी मिशिन पर नहीं कभी नहीं बिलकुल नहीं कभी नहीं बट क्यूंकि आप कमांडर हो पर अगर आप कमांडर नहीं होते तो कोई ऐसी सिचुएश्ट भारती नहीं में कम से कम 150 के करीब जो करें जो आपको करने जा रहो हो मैंने यह सुनाई नाइट डाइव्स थोड़े से मेडिटेटिव भी होते हैं तो थोड़े से डराओने भी होते हैं क्यूंकि आपके आज पास जो हो आपको दिखता नहीं सुबह में जो आप समुंदर को देखोगे तो आपको आहा सुंदर समुंदर देखेगा वही समुंदर रात को थोड़ा सा भयानक दिख सकता है कि Kya है कि हम जो समुदर कि भारती नउस kesana में एक आपमी अक्यला नहीं करता है, दो बंढ़ी पेर में बंढ़ते हैं, एक पड़ी लाइन होती है कि जो दो मिटर लंबी होती है, लेma गाल दन दॉसरा दोनो साथ में डाइविह करते है, तो तो उसके अधने अधरिकसि पहलो क कि जो धहर है ना एक जुस्से से बढ़ता रहता है सेल कॉंपरेंस अब बोथ एक्चुली मुल्टिप्लाइज दुसरा किया है कि सब को पता है कि मुझे कुछ हो गया तो यह सपोर्ट करने के मेरे बन्दा है और तीसरा किया कि आद्मी बोर नहीं होता है की पानि कि अंदर आप फॉमीं करते को angles करते हैं पानि करते हैं तो आदमी बूर हो याता है तो हम लोग अधुन अंदरॉट आटक्ष्री घरते हैं जांधुन बोल्ते हैं लगे निकुन पनी में घूम्भान ते हुए तो वो एंटर्टेनिक आभी होता है पाने केंदे, so that is why दो-दो लोग डाइव करते हैं, पर सर, actually, अच्छा, आप specifically night dives के बार में कुछ बता सकता है, महसूस क्या होता, जब आपने पहरी बार night dive किया, तो आपको क्या पता चला, मैंने लाइफ में दो बार open water में diving करी है, और पहली बार मुझे वेल दिखी थी, पहले dive में, और मुझे तब ये पता चला कि हम कितने छोटे हैं as human beings, और एक पूरी दुनिया आपके नीचे आपको देखने को मिलती है, actually, क्या होता है कि रात को है न, there is an effect called bioluminescence, तो ये कुछ किटानू होते हैं, जो कि पानी के अंदर होते हैं, प्लैंक्टन, not planktons, they create bioluminescence, यानि कि अगर हाथ में पानी को हिलाओ गए न, तो वो न, वो जुगनू के राँ चमकते हैं, तो एक तो ये मज़ा होता है, दुसरा क्या होता है कि पानी के अंदर रात को पानी होल्स लॉड़ ओफ हीट, तो वड़ा ऐसा लगता है कि सोना बात ले रहे हैं, तो मैं अच्छी बाते कर रहा हूं, जी, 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 लगता है कि हाँ गरम पानी में आराम से, जब ज़्यादा डीप जाओगे ना, तब ठंड लगी शुरू होती है, तो हम अपने इंस्टर को चक्मा देने के लिए, जैसे कि हम लोग कभी डाइविंग करते थे कि उपपर से सर्फेस डिमांड, यानि कि उपपर से आपको हवा मिल रही है, एक पाइप के जरीये, तो इंस्टर बोला कि पंद्रा मिटर में डाइव करो, हमें पता है कि आठ मिटर के बाद थंड लगनी शुरू हो जाएगी, तो हम क्या करते हैं थे कि आठ मिटर में रुक के, और वहां पर जो रोप है, और वहां पाइप को रोल करते थे, इंस्टर को तो यह मानने है कि इतनी पाइप जारी था, तो अभी पंद्रा मिटर में पाँचे हम बढ़े हुआ एट मिटर में, तो इसे वोड़ी चीटिंग होती थी, मजा आथा था, बट यहां एक बात है कि ना, अज़ा उन्डरवाटर कुछ दिखता नहीं है, बगोज इस नाइट, तो सनाटा अचाय होता है, तो कभी कभी सनाटा में वे तो यह जाता है, और अज़ा उन्डरवाटर क्या होता है, हम लोग अकसर वोर्ट में डाइव करते हैं, थान बन्दरम करते हैं, जहां पर नारा diving school है, तो वहांपे क्या होता है क्या जट्टी यजाज काफी है, वहांपे यह बारनUCKल होता है, बारनकल अंडर्वाटर ग्रोड्व कहते हैं, दיयार रैनिमल जानिम्ल, अंडरवाटर इस, तो वह आवाज करते हैं। आवाज निलाएं, तो आवाज में दी अवाज एक विर नियुक्ट आपने नहीं हो, आपके बड़ी के अलावा, अपर तो खर्राप के डाइविंग शुप्रवाइजर दाइविंग बोर्ट में बैठे वे हैं, लेकिन चारतर भी लोग हैं, अच्छा अच्छा डर नहीं तो आप अपको बड़ गर लग रहा है तो आपको प्लस अगर आपने को सांप देख लिया तो आपके पहला या अपनाज में आपके पहला है कि कहीं अपना जली फिछ देख लिए अपने तो यह सब चीजे होती है लेकिन रात को क्यों कि यू कांट सी निइधिंग तो क्या हो है तो इसको बोलते है जिए अपना सेर्व उसमें सैंड में डाल देता है तो उसको कुछ दिखता निए उस सोता है कि कोई प्रालम है नहीं है something similar to this सब पर कहा जाद है कि apex predators रात को निकलते है tigers, lion, रात को हंट करते है उसी तरह समुंदर में भी जो dangerous sharks होती है I'm assuming orcas जो समुंदर के apex predators है वो भी रात को निकलते हैं लेकिन क्या है कि हम लोग वहां इसे जगमन डाइव नहीं करते हैं क्योंकि diving जो फॉज में होती है और not only फॉज में इवन रेक्रेशन डाइव जो होती है जाद स्कुबा डाइविं के बात कर रहे हैं स्कुबा का फॉल फॉर में है यौनों self-contained underwater breathing apparatus हम लोग स्कुबा डाइविं नहीं करते हैं करवार्शनल मिलिटर डाइविं करते हैं जो कि उनके her diving set बड़े होते हैं तो हम लोग स्कुबा गालाइव नहीं करते हैं जो भी हम डाइविं करते हैं इड है लिए ट्रेनिग्स घर्टी घर्टी अटी इस प्रिंटी यह होती है ताकि वो फटे और उनका ज्याद में हानी हो. तो हम यह सब डाइविंग करते हैं. तो उसमें क्या होता है कि आपका मन वैसे भी फोकस होता है किसी काम पर. Because you're not doing for entertainment, you're doing it for a purpose. If you have a purpose, then you can do a lot of things, get sorted out. तो यह है. And moreover, अगर हमें यह पता चले कि हमें डाइविंग की जगा करनी हैं, जहां पे की शार्कवार का कोई खतरा है, तो हम लोग उस जगा को अवाइड करते हैं. Unless वो जगा बहुत इंपॉर्टन है from the point of view of targeting the enemy. तब अगर एनिमे को टागट करना, तो यह शार्कवार यह सब कोई किजी को ध्यान ही होता है. ऐसा कोई operation किया है आपने? जर्ली क्या होता है कि अगर हमें operation करना पड़े, तो जो जहाज होते हैं वो यह तो port limits के अंदर होते हैं. तो नॉर्मली port limits यह बंदरगा के अंदर कोई शार्कवार का जला मेगमा होता नहीं है. तो एक तो यह है. दूसरी बात क्या होते हैं कि हर गोता को एक चोटा सा शार्क रेपेलेंट का एक डबबा दिया जाता है. शार्क रेपेलेंट? उसको बलते हैं शार्क रेपेलेंट. शार्क होती है. शार्क रेपेलेंट का जाता है. तो वह कहते हैं हमें सिखाय गया था कि अगर आपको शार्क दिखे तो आप वो दबबे को खोल देना. और आपके चारण तोर पूरा काला सा एक इंक की तरह, श्याही की तरह, एक उपेक फिल्म बन जाएगी, तो शार्क आपको देखनी बाएगी, शार्क वापी से ले जाएगी, और हमें पूरा यकीन था कि यह सब बकवास है, क्यूंकि वो दो मिंट के बाद धुल जाएगा, तो शार्क वही घड़ी रहेगी, शार्क भी सूझे की यह क्या हो रहा है, और आपके परिजानी बढ़ सकती है, बड़ ऐसा मौका कभी मिला नहीं, सुनने में आया है कि यब शार्क कोई चीज को इन्वेस्टिगेट करने जाता है, तो इन्वेस्टिगेट थू बाइटिं यानि कि अगर आपके बार में जानना है, तो अगर मैं आप से पब्लिक में मिलूँगा, मैं आपके शॉल्डर पर हाट दूँगा, शार्क आपको काट लेगी, तास ट्रू, देखो ऐसा है कि यह पड़ा हमने, या कस्तो इस ए फ्रेंच नेवल डाइवर, जो कि उसको प्रेंच नेवी छोड़ने के बाद, वो एक प्रोफेस्चनल डाइविंग च topics, अंडरवाटर अखेलोजी, इस भी के आख धा Ayol? तो जैक कस्व ने डाइव किया वह इंटरस्ट है कि जहां शार्क होगी मैं वहाँ डाइव करूँगा तो पोर्ट बेर में अंडर्म निकोर आर्म में काफी शार्क्स हैं तो यह भी उनके साथ चले गए और उसके उनने डाइविंग किया अब जैक कस्व उसके टीम तो बहु चल हो जाना है क्योंकि अगर आप पैरे की कोशिश करोगे तो शार्क को लगया कि या आप एक सील हो या तो कोई जो अंदर का पानी का जानवर हो जो कि उसकी खुराक होती है तो आपको खालेगा लेकि अगर आप ऐसे देखो कि उसकी तरफ एंटो आपका अपका इन में से एक एलाइन अच्छी लगी वो लास्ट वाली पुकि अधिए और प्रेक्टिकल तो फैर फैर टियारस क्लिप्स हिंदी के इस क्लिप देखने के लिए थैंक यू दोस्तो लव तो यू आल नीचे हमने लिंक किया इस पूरे के पूरे पॉड़कास को यानि पूरे वूरे के लिए और बाली बाली म。